Hello friends and welcome back. बहुत बहुत स्वागत है आप सबका। और बात करूंगा आज मैं Shihtzu exchange के बारे में और इम्पोर्टेंट अपडेट्स दूंगा जो आप लोगों को जानने जा रही है। काफ़ी आप, आप लोगों के डिमांड आ रही थी, मेरे पास काफ़ी मैसेज आए कि सर Shihtzu की अपडेट दीजिए क्या है। तो भाई Shihtzu की अपडेट अभी दूंगा, वीडियो को लास्ट तक देखिएगा पूरा और वीडियो को कोशिश करूंगा शॉर्ट करने की ताकि आप लोगों का टाइम सेव हो। तो यहाँ पे बात करते हैं हम Shihtzu की। Shihtzu अभी आप देख सकते हैं 146% अप है, अच्छा खासा इसमें फायर मूवमेंट हुआ है, बहुत ज़बरदस्त ऊपर गया है ये। और आप देख सकते हैं चार्ट इसका, और ठीक है, तो अच्छा खासा इसमें उछाल आया है 146% का। मैंने आप लोगों को लास्ट वीडियो में भी कहा है कि जब भी Shihtzu नीचे जाता है आप लोग बाय ज़रूर करें थोड़ा थोड़ा। और यहाँ पे देखिए बहुत सारा आ, कई लोगों ने बाय भी किया था नीचे लेवल पे, तो बहुत अच्छा खासा उनका प्रॉफिट बन गया। मैंने जैसे आपको बोला था कि भाई नीचे लेवल पे बाय करो इसको, और अभी आप देखो 146% का अप आया है, यानी कि एक वन फोर्टी सिक्स परसेंट का शुद्ध मुनाफा यहाँ पे आप सबको हुआ है जो जो लोग बाय किए हैं। कई लोगों ने 500, 400, 200, 250 डॉलर से ऐसे बाय किया है और कई लोगों ने ऐसे करके बाय किया है, ऐसे मैसेज मुझे आए हैं। अगर फॉर एग्जांपल अगर किसी ने हज़ार डॉलर का बाय किया है तो उसका twenty five hundred dollar US में बन गया है। तो भाई इतना प्रॉफिट आप लोगों को बहुत ही कम टाइम पे बहुत ही बढ़िया ये है। इसी तरीके के प्रॉफिट हम लोग कराते रहते हैं आप लोगों को। अगर आप लोग इंटरेस्टेड हैं तो ज्वाइन करें हमारे चैनल को, सब्सक्राइब करें अभी के अभी, नहीं तो आप बहुत कुछ मिस कर जाएंगे। मैं पहले भी बोला हूँ, इधर उधर भटकने से अच्छा है कि हम सब्सक्राइब करके लॉन्ग टर्म का व्यू लेके चलें, क्योंकि बीच बीच में इसी तरीके के मौके आप लोगों को मिलते रहते हैं हमारे साथ में, और इसी तरीके का मुनाफा हम लोग कराते हैं। जितने भी हमारे सब्सक्राइबर है, फॉलोअर है, फैन है, सब वो लोग अर्निंग कर रहे हैं। तो भाई सही और जेन्युइन तरीका, रियल तरीका और रियल अपडेट्स आपको इसी चैनल में मिलेगी। और अगर आप नए हैं, क्रिप्टो एजुकेशन लेना चाहते हैं तो आप ज्वाइन करें, बहुत कुछ सीखने मिलेगा, free of cost, no charges at all. तो आइए ज्वाइन कीजिए टेलीग्राम ग्रुप्स को, हमारे यूट्यूब चैनल को और सोशल मीडिया ग्रुप्स को। तो आगे बढ़ते हैं हम, आ, बात करते हैं Shihtzu की अपडेट की जो इम्पोर्टेंट है, अभी आपको दूंगा। तो आप देख सकते हैं प्राइस अच्छा खासा ऊपर आ चुका है। अभी बीच में बहुत प्राइस डाउन हो गया था because bitcoin he down जा रहा था, तो अभी अब यहाँ पे अच्छा खासा उछाल हमको देखने को मिला है। अभी इसमें और बहुत सारी चीज़ें देखने को मिलेगी, तो मैं अभी आपको इंपॉर्टेंट अपडेट दे दूँ। तो अभी आप इसमें देख सकते हैं फ्रेंड, यहाँ पे अभी यहाँ पे आठ जीरो थे, उसमें से एक जीरो अभी ख़त्म हो जाएगा। आठ जीरो में से एक ज़ीरो हमको लेस हो जाएगा यहाँ पे, और 146% का शुद्ध मुनाफा यहाँ पे आप लोगों को हुआ है। आ, मैंने ऑलरेडी आप लोगों को बोला है फ्रेंड कि अगर नीचे जाएगा तो बाय ज़रूर करें। बहुत लोगों ने बाय किया हुआ है तो बहुत लोगों को प्रॉफिट हुआ है, कॉन्ग्रेचुलेशंस उन सबको। बहुत सारे लोगों ने पचास डॉलर सौ डॉलर के बाय किए हैं, मोस्टली सबसे ज़्यादा वही बाय किए हैं।
लेकिन मेरा कहना है कि जहाँ पोटेंशियल दिखता है थोड़ा रिस्क ले लिया करो ताकि उसमें हमको अच्छा प्रॉफिट गेन हो सके। फिर भी आप कैलकुलेटेड रिस्क अपने हिसाब से लेते रहिए, ठीक है। यहाँ पे आपके सामने रिजल्ट है दोस्तों, यहाँ पे 146% का प्रॉफिट हमने करवाया। तो यहाँ पे इसी तरीके का प्रॉफिट होता रहेगा। और अभी मैं आपको लेके चलता हूँ सीधा यहाँ पे इम्पोर्टेंट अपडेट्स पे। तो अब जो इम्पोर्टेंट अपडेट्स आ रही है यहाँ पे, जैसा कि मैंने बताया आपको आठ जीरो कैंसिल हो गया, अब सेवन पे पहुँचेगा, फिर एक जीरो और कैंसिल होगा। इसी तरीके से मुझे लगता है Shih tzu का प्राइस ग्रो कर सकता है, क्योंकि इन्होंने अभी अपना नया एक अपडेट दिया है, बहुत ही इंपॉर्टेंट है आप लोगों के लिए जानना दोस्तों, आप लोग इसको ध्यान से देखें। जैसे कि यहाँ पे एक फरवरी से जितने भी Shih tzu के रिवॉर्ड हैं, विड्रॉल्स है, पैसिव इनकम है, Shih tzu का जो भी बैलेंस है, आपका जो भी एफिलिएट कमीशन आता है, लीडरशिप जो मंथली वेजेस आ रहा है, वो सब अब sbone token में पेड होगा आपको। यानी पहले Shih tzu में पेड होता था, अब वो sbone token में पेड होगा। और जो भी प्राइस चलता रहेगा करंट मार्केट में, ट्रेडिंग का जो प्राइस चलता रहेगा करंट मार्केट का sbone का, उसमें पेड होगा, उस रेट में पेड होगा, उसके हिसाब से, उसके हिसाब से पेड होगा आपको, ठीक है। This completely eliminate selling pressure on Shihtzu. दोस्तों बेसिकली Shih tzu पे जो सेलिंग प्रेशर आ रहा था, उस सेलिंग प्रेशर को ये ख़त्म करेगा, ऐसा यहाँ पे कंपनी का कहना है। अब sbone token जो है वो पैसिव इनकम जो आ रही है sbone token की, Shih tzu के जो सिस्टम से sbone token की जो पैसिव इनकम आएगी, वो पैसिव इनकम हर महीने की एक तारीख को मिलेगी, यानी एवरी मंथ एक तारीख को ही पेड होगी, ध्यान रखें, ठीक है। ये सेकंड अपडेट है। थर्ड अपडेट ये है कि you will also be able to stake SBONE for more passive income, यानी कि आप अपने sbone token को स्टेक में लगा सकते हैं पैसिव इनकम के लिए, स्टेकिंग भी स्टार्ट हो रही है, ऐसा यहाँ पे बताया गया है। फोर्थ अपडेट ये है इसकी इंपॉर्टेंट जो है fifty percent of the withdrawable amount, पचास परसेंट जो रहेगा विड्रॉवेबल अमाउंट पैसिव इनकम का इन Shih tzu, जो भी Shih tzu की रहेगी वो ऑटोमेटिकली बर्निंग वॉलेट में चले जाएगी, ठीक है, ऐसा यहाँ पे बताया गया है। जिससे क्या होगा कि सप्लाई कांस्टेंट रिडक्शन आता रहेगा उसके अंदर सप्लाई में, और 50% जो रहेगी वो आपको पेड कर दी जाएगी sbone token में, ऐसा यहाँ पे दिया गया है। जिससे क्या होगा, सेलिंग प्रेशर ख़त्म हो जाएगा और Shih tzu का प्राइस में ग्रोथ मिलेगी, ठीक है। दोस्तों यहाँ पे मैं बताऊँ कि कंटिन्यू बर्न का Shih tzu ने ऐलान किया है कि Shih tzu जो है वो कंटिन्यू बर्न होगा, तो Shih tzu को होल्ड करें, Shih tzu को होल्डल करें और Shih Tzu action can not be stop यहाँ पे दिया गया, ठीक है। लॉन्ग लिव The meme industry long live the Shih Tzu, Shih Tzu will be the big meme coin of 2023, यहाँ पे ये बताया गया है। Shihtzu जो है वो बहुत बड़ा मेम कॉइन बन के उभरेगा 2023 में, ऐसा यहाँ पे बताया गया है। तो दोस्तों मैं बात कर रहा था बर्निंग की, तो यहाँ पे एक रिजल्ट भी यहाँ पे निकल के आया है Shihtzu की तरफ से। Shihtzu ने बर्निंग किया है 1.84 ट्रिलियन टोकन को अभी बर्न किया, आप इस एड्रेस में जाके देख सकते हैं, ठीक है। इसकी अपडेट मैंने ऑलरेडी आप लोगों को टेलीग्राम ग्रुप में दे दिया हूँ, ठीक है। टेलीग्राम ग्रुप जरूर ज्वाइन करें, ये टेलीग्राम ग्रुप का एड्रेस है, आप चाहें तो इसको देख सकते हैं, इस एड्रेस को नोट करके आप इसके थ्रू ज्वाइन कर सकते हैं, ठीक है। तो ये है Shihtzu की बर्निंग जो अब बड़े लेवल पे स्टार्ट हो रही है, क्योंकि पहले इन्होंने कम से स्टार्ट किया, मिलियंस टोकन में बर्न होता था, अब ट्रिलियन, फिर बिलियन में हुआ, अब ट्रिलियन में स्टार्ट हो गया बर्निंग। तो ये बहुत अच्छी एक पॉजिटिव स्टेप है। और साथ में जो यहाँ पे अपडेट दी गई है उससे क्या होगा कि Shihtzu के प्राइस में बहुत हमको स्ट्रॉन्ग, Shihtzu का प्राइस हमको स्ट्रॉन्ग होता हुआ दिखेगा, Shihtzu का प्राइस यहाँ पे मजबूत होता हुआ दिखेगा, क्योंकि यहाँ पे दोस्तों जो कुछ कंडीशंस जो है वो रखी गई, कुछ यहाँ पे कंडीशंस लगाई गई है, कुछ यहाँ पे इंपॉर्टेंट अपडेट्स कंडीशन यहाँ पे आई हुई है। तो ये जो है वो Shihtzu के लिए एक अच्छा वरदान साबित हो सकती है। लेकिन अभी मैं बात करूँ विड्रॉल की दोस्तों, तो विड्रॉल अभी यहाँ पे विड्रॉल अभी नहीं हो रहा। अभी मैं बताऊं आपको विड्रॉल की कंडीशन, अभी बताऊं आपको विड्रॉल की सिचुएशन जो अभी बताऊं आपको, तो अभी तक तो विड्रॉल हो रहा था, लेकिन अभी कुछ दिनों से विड्रॉल इसलिए नहीं हो रहा क्योंकि प्राइस काफ़ी नीचे गिरा हुआ था। और जैसा कि इसमें ऑटोमेटेड है, मैंने बताया आपको सिस्टम, तो उसमें Shihtzu की जो कंडीशन थी ज़्यादा टोकन होने की, मिनिमम बैलेंस की जो कंडीशन थी वो बिलियंस में हो गई, यानी कि आपके पास बिलियंस टोकन होंगे तो आप विड्रॉल कर पाएंगे, नहीं तो छोटे मोटे आप नहीं कर पाएंगे। ये यहाँ पे हुई है, लेकिन वो भी जल्दी हो जाएगी, जैसी प्राइस इसका स्टेबल हो जाएगा वैसी हो जाएगी। लेकिन अब इस समस्या को एक समाधान आ गया है कि वो अब सीधा sbone token में हमको मिलेगा। तो जो करंट प्राइस रहेगा मार्केट में, जैसे कि 15-20 डॉलर का, जैसे कि बीच में 15-20 डॉलर चला गया था sbone का प्राइस, जैसे कि मालूम है आप लोगों को, तो उसी तरीके से आप यहाँ विड्रॉल में बहुत ज़्यादा टोकन हो, होना चाहिए आपके, तब विड्रॉल होगा। मुझे लगता है थोड़े दिन में हो जाएगा, क्योंकि Shihtzu का जो प्राइस है स्टेबल होगा। तो दोस्तों आप लोग देख सकते हैं Shihtzu की बर्निंग अभी चल रही है, Shihtzu अभी ज़्यादा ज़्यादा टोकन बर्न कर रहा है, ठीक है। यहाँ पे आप सारी चीज़ें देख सकते हैं। यहाँ पे आपको मैं यहाँ पे चार्ट भी दिखा देता हूँ एक, ठीक है। तो ये डेक्स टूल का है फ्रेंड्स, और यहाँ पे आप लोगों को पता चल जाएगा बहुत सारी चीज़ें। देखिए यहाँ पे स्कोर भी 99 में से 75% का स्कोर बता रहा है, ठीक है। तो यहाँ पे लिक्विडिटी कितनी है, मैं वो देखिए बाय सेल यहाँ पे रियल टाइम पता चल जाती है। और यहाँ पे आप देख सकते हो तो फ्रेंड लिक्विडिटी भी लॉक है, आप देख सकते हो forty nine point zero eight K की लिक्विडिटी इसमें लॉक है और टोटल मार्केट कैप जो है वो ten point zero three million की मार्केट कैप है। अगर ये बढ़ती है तो काफ़ी ऊपर जाएगा इसका प्राइस। अभी ये जब ऊपर बढ़ेगी इसकी मार्केट कैपिटल तो आप सोचो इसका प्राइस कहाँ जाएगा। और काफ़ी अभी ठीक परफॉर्मेंस कर रहा है मैं बोलूँगा, ठीक है। अभी Shih tzu को और अच्छा परफॉर्मेंस करने की ज़रूरत है मेरे हिसाब से। Shih tzu को और अच्छा परफॉर्मेंस करने की ज़रूरत है। अगर ये अच्छा परफॉर्मेंस करेगा तो फिर ये आगे टेक ओवर कर सकता है दूसरे कॉइन को, ठीक है। यहाँ पे ही हमको देखना है कि ये कैसा करता है आगे, ये लोग कितना अपने प्रॉमिस को निभाते हैं। और बाकी मैं आपको तो दोस्तों यहाँ पे आप Shih tzu का देख सकते हैं, डेक्स प्लेटफॉर्म पे आप देख सकते हैं Shih tzu के अभी आठ ज़ीरो है, एक ज़ीरो कैंसिल हो जाएगा तो ये सात ज़ीरो पे आ जाएगा, फिर एक ज़ीरो कैंसिल होगा तो छः ज़ीरो पे आ जाएगा। तो यहाँ पे अच्छा खासा प्रॉफिट हो सकता है। और आ, मैंने पहले रिकमेंड किया था हाई प्राइस में, मैं बिल्कुल रिकमेंड नहीं करूँगा कि बाय करो अभी तो। ऐसी सिचुएशन बाय का मैं ऑलरेडी पहले ही बता चुका हूँ। और स्कोर भी आप देख सकते हैं नाइन्टी नाइन में से सेवेंटी फाइव का स्कोर है। लिक्विडिटी लॉक है, लिक्विडिटी इसमें ठीक है, पहले से थोड़ी घटी है लेकिन अभी लिक्विडिटी अच्छी खासी है इसमें। लिक्विडिटी जो है forty eight point eight five K की लिक्विडिटी है, ठीक है। मार्केट कैप देख सकते हैं दस मिलियन के अराउंड इसकी मार्केट कैप है अभी, ठीक है। दोस्तों मैं आपको बता दूं sbone token के बारे में बात हो रही थी तो एसबोन को आप देख सकते हैं पंद्रह डॉलर के अराउंड इसकी वैल्यू है अभी, और liquidity three nine point three two K के अराउंड है। तो अब जैसा कि बोल रहे हैं कि sbone token के फॉर्म में हमको बैलेंस, हमको हमारे जो विड्रॉल मिलेंगे वो एसबोन के फॉर्म में मिलेंगे, जिसमें से फिफ्टी परसेंट बर्निंग में जाएगा। ऐसा यहाँ पे पैसिव इनकम के लिए बताया गया है। तो मैंने जो अपडेट दी आपको पंद्रह, अभी देख सकते हैं पंद्रह डॉलर का रेट चल रहा है। आ, थोड़ा इसमें भी सेलिंग प्रेशर, तो अब देखना है आगे क्या होता है। और आपको मैं बता दूं कि Shih tzu का जो ऑलरेडी जो दिया जो टैक्स लगता है वो एट परसेंट का लगता है अगर हम ट्रस्ट वॉलेट से स्वैप कर रहे हैं, पैनकेक स्वैप से, तो इस चीज़ का ध्यान रखें। और अभी जैसे कि यहाँ पे बताया गया कि अब एसबोन में हमको टोकन मिलेंगे, तो वो देखते हैं वन फर्स्ट फरवरी से उसकी जो अपडेट होगी मैं आपको फिर जैसी ये फर्स्ट फरवरी से लागू होगा नियम। तो दोस्तों ये है इंपॉर्टेंट अपडेट जो आप लोगों को देनी। और तो और कोई अगर इसमें अपडेट होगी फ्रेंड्स तो मैं आप लोगों को ज़रूर बताऊंगा। अभी तक के लिए इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद।